आज जो 2022-23 का जो बजट पेश हुआ है और मैं इसके लिए एक बहुत अच्छे बजट के लिए देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी और देश की वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमण जी को बहुत बहुत बधाई देता हूं, क्योंकि मुख्य रूप से जो इस बार का बजट है पहले के बजटों से एकदम कई मायनों में अलग ऐसा बनाया गया है। और ये केवल इस एक वर्ष के बजट की बजाय ऐसा मैं मानता हूं, जैसा बताया गया कि आगे के 25 वर्ष तक एक विशेष दिशा तय करने के लिए और बहुत सी चीज़ें इसमें लागू की गई हैं। इसमें मुख्य रूप से जैसे जोर दिया गया डिजिटलाइजेशन पर, क्योंकि सारी दुनिया डिजिटलाइजेशन की ओर बढ़ रही है, प्रौद्योगिकी की ओर बढ़ रही है, तो उसकी उसका प्रयोग और उसके लिए विभिन्न प्रकार के जो काम किए गए हैं वो बहुत बड़ी संख्या में वो सब किए गए हैं। इसी प्रकार इंफ्रास्ट्रक्चर, इसके ऊपर बहुत बड़ा एक ध्यान दिया गया है कि इंफ्रास्ट्रक्चर से और एक प्रकार से इसमें लाभ मिलेगा। कैपिटल एक्सपेंसेस इसमें ज़्यादा बड़ी मात्रा में रखे गए हैं कि कैपिटल एक्सपेंस जितना होगा उतना ही मजबूती एक देश में आएगी और बेस जो है वो सॉलिड बनेगा, ताकि हम नए नए आयाम खड़ा करके और हर प्रकार की समाज की जो आगे की आवश्यकताएं हैं उसको हम पूरा कर सकें। पर्यावरण की ओर भी बहुत बड़ा बल दिया गया है, क्योंकि आज सारी दुनिया इस ओर आकर्षित हो रही है कि हमारा जो जी, जीवन है वो कैसे प्रदूषण मुक्त हो, पर्यावरण ठीक से मिले, ताकि हमारा स्वास्थ्य, हमारा शरीर उसमें ठीक रहे। इसमें किसानों की बात भी कही गई है, इसमें युवाओं की, युवा विशेष करके रोजगार की बात ये भी कही गई है, शिक्षा की बात भी इसमें कही गई है और कर्मचारियों का भी इसमें बहुत बड़ा एक ध्यान रखा गया है। तो एक प्रकार से हर दृष्टि से संतुलित बजट है। इसको देश को भी ध्यान रखा गया है, देश की जनता का भी ध्यान रखा गया है, हर वर्ग का ध्यान रखा गया है और आगे आने वाले भविष्य की नींव इसमें से बजट में रखी जाए ताकि हम एक सस्टेनेबल जो हमारे गोल्स हैं उस ओर हम आगे बढ़ सकें। ऐसा एक सम्यक जो बजट है इसके लिए मैं बहुत ही बधाई देता हूँ। प्रदेशों की सहायता इसमें उसको भी एक उल्लेख किया गया कि एक लाख करोड़ रुपया ये प्रदेशों को बिना ब्याज के और एक लंबे काल के लिए ऋण दिया जाएगा, ताकि प्रदेश किसी भी आर्थिक स्थिति से निपट सकें और अपने अपने काम को ठीक से चला सकें।